Hello everyone, welcome to straight zero. Straight zero के इस वीडियो में हम देखेंगे HTML and data communication system, जो कि कंप्यूटर ज्ञान का सेट नंबर सिक्स मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। मेरा नाम है आदित्य, और अगर आप इस वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड फ्रेंडों के साथ भी आप शेयर कर सकते हो। Data communications, data communications का अर्थ होता है आप कोई चीज़, कोई टॉक्ट, कोई डिटेल्स आप ट्रांसमिट करते हो बाय डिजिटली फॉर्म में, जो कि डिवाइस होगा and another data transfer system, और एक जो पाथ होगा वो पाथ रास्ता होगा वो कम्युनिकेशन चैनल्स के माध्यम से होगा, उसे कहते हैं हम data communications. यानी आप डाटा का आदान प्रदान करते हो बाय किसी सिस्टम के थ्रू जो कि डिजिटल के रूप में यहाँ पे वर्क करता है। सिंप्लेक्स, सिंप्लेक्स का अर्थ होता है this communication the under, under direct and the two device, और जो कि ट्रांसमिट करते हैं data and other only receive for data and radio broadcasting television system. जो ब्रॉडकास्टिंग टेलीविजन सिस्टम है वो सिंपलेस्ट के माध्यम से यानी सिंपल तरीके से डाटा ट्रांसमिट करेगा for other only receive data radio and television के बिहाफ पे। उसके बाद अगर आप आगे चलोगे तो आपको हेल्प डुप्लेक्स भी मिलेगा एंड फुल डुप्लेक्स भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। थोड़ा डाटा कम्युनिकेशंस के बारे में और डिटेल्स में देखते हैं। जैसे एक कोई आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप है, आप कोई टेक्स्ट फॉर्म में या कोई वॉइस वॉइस फॉर्म में अगर कोई आप अपना मैसेज सेंड करते हो तो वो आपका मैसेज एक ट्रांसमिशन मीडिया में कन्वर्ट हो जाएगा, एक ट्रांसमिशन मीडिया के द्वारा। और जिस भी आप, अ, कम्युनिकेशन से या कोई लैपटॉप या डेस्कटॉप में आप भेजते हो उसे हम कहते हैं फॉर रिसीवर, और उस प्रोटोकॉल के माध्यम से रिसीवर में वो डाटा चला जाएगा। अब वो डाटा आपका टेक्स्ट फॉर्म में भी हो सकता है एंड, uh, आपका वीडियो फॉर्म में भी हो सकता है, आपका ऑडियो फॉर्म में भी हो सकता है एंड आपका कोई ऐसा इमेज फॉर्म में, जैसे पीएनजी फॉर्म में कोई डाटा आपका हो सकता है जो कि ट्रांसमिट करेगा for other media, social media platforms. उसके बाद जब आप इसको डाउनलोड करोगे या अपलोड करोगे तो आपको, अ, लोकल सिस्टम में वहाँ पे रिमोट सिस्टम, अ, जो कहलाता है, और initiate such as a data transfer, और वो इमी-, इनिशियली वहाँ पे डाटा ट्रांसफ़र हो जाएगा एंड डाटा वहाँ पे आगे निकल जाएगा। उसके बाद आप जैसे ही अपलोड करोगे उसको रेफर करोगे to be the sending and to data from a local system a remote system such a server for another Client end with the intent of remote system should be store a copy of the data being transferred. यानी आप उस डाटा की जो कॉपी है वो आप अपलोड कर पाओगे। यानी जिस वीडियो को अगर आप अपलोड करोगे, चाहे वो यूट्यूब प्लेटफॉर्म हो या फिर फेसबुक प्लेटफॉर्म हो, तो आप जैसे ही उस वीडियो को आप अपलोड करोगे तो आपका जो ओरिजिनल वर्जन वीडियो है वो आपका वहीं रहेगा और उसका कॉपी वर्जन आपका उस ट्रांसपोर्ट सिस्टम में अपलोड हो जाएगा, उस सर्वर में वो चला जाएगा। उसके बाद अगर हम हॉटमेल की बात करें तो हॉटमेल एक मैसेंजर का वर्क करता है, जैसा आपका जीमेल होता है, लेकिन हॉटमेल एक इंडियन अमेरिकन एंटरप्रेन्योर सेवर है जो कि जिसकी स्थापना की थी भाटिया एंड जैक स्मिथ, और इसकी स्थापना हुई थी 1996 में। चूँकि ये इंडियन ओरिजिनेट है इसलिए इंडिया में इसका काफ़ी हद तक एक महत्व और काफ़ी ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है for large user and businessman entrepreneur के माध्यम से। उसके बाद एक सिस्टम करता है डाटा में जिसे हम स्पैम कहते हैं। स्पैम का अर्थ होता है कोई एक ऐसा मैसेज जो कि एक बक है। बक का अर्थ होता है आप उस मैसेज का ना तो यूज़ कर सकते हैं और जब तक वो मैसेज आपके स्टोर फॉर्म में आपके डाटा फॉर्म में रहेगा, आपका डाटा, आपका सिस्टम स्पैम करता रहेगा, आपका वो सिस्टम अच्छे से नहीं चल पाएगा। उसे हम कहते हैं अनसॉलिटेड वर्ल्ड ईमेल। नेक्स्ट अगर आप सॉफ्ट कॉपी में देखेंगे, सॉफ्ट कॉपी का अर्थ होता है कोई एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि आपकी शो करे फॉर डिस्प्ले स्क्रीन पर। कोई डिस्प्ले स्क्रीन पर आपकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे शो करती है, उसे हम सॉफ्ट कॉपी कहते हैं। नेक्स्ट अगर हार्ड कॉपी, हार्ड कॉपी होती है for graphics printed and paper also, यानी अगर आप किसी टेक्स्ट फॉर्म का पेपर आउटपुट लेते हैं उसे हम हार्ड कॉपी कहते हैं। आपने सुना होगा किसी दुकानदार के यहाँ पे कि मुझे सर हार्ड कॉपी दे दीजिए, यानी ऐसा एक लिखित फॉर्म दे दीजिए जो कि मैं पेपर वाइज में दूसरे को जाके दे सकूँ। और सॉफ्ट कॉपी वो आपकी पेपर में तो रहेगी, टेक्स्ट में तो रहेगी, लेकिन वो आपकी हाथ में नहीं होगी, आपके डिजिटल फॉर्म में वो होगी सॉफ्ट कॉपी। थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं। एक प्रोटोकॉल सिस्टम होता है जो आप उसके द्वारा मैसेज का आदान प्रदान करते हैं। मैसेज को आप यहाँ पे सेंड कर सकते हैं किसी भी अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के द्वारा। उसी के बाद एक अगर और मीडियम देखें, वो मीडियम आपका ऑडियो और वीडियो में भी हो सकता है, जैसे आपका laptop, laptop to desktop and desktop to laptop, उस यहाँ पे हम मोबाइल फ़ोन का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद एक वर्ड आता है CC carbon copy. CC carbon copy का अर्थ होता है अगर कोई ईमेल है, ऐसा ईमेल जो कि रिसीव करता है फॉर कॉपी और message address for primarily to another, यानी आपका प्राइमरी टू अनदर स्टेज पर कोई ऐसा मैसेज कॉपी करता है जो कि एक अनक्रिप्टेड है या फिर स्पैमेबल मैसेज है, उसको कहते हैं हम सीसी कार्बन कॉपी। यानी आप उसकी प्योर जो इंडिकेटेड आप कॉपी वहाँ पे रिसीव कर पाते हैं, कॉपी उसको आप ले पाते हैं। फिर blind carbon copy, a blind carbon copy जो होती है उसको हम hidden notification and recipient listed and listed in the BCC field receiver a copy of the of the copy. यानी जो जैसे बीसीसी फील्ड होती है, आप उस पर कोई कॉपी यहाँ पे वर्क करते हो या कुछ सिस्टम आप उस पर बनाते हो, कोई ग्राफिकल इंडिकेटर आप उस पर शो करने की कोशिश करते हो, उसे हम कहते हैं। जैसे कोई हिडन नोटिफिकेशन आपको देनी है, किसी को हिडन मैसेज देना है, तो उसको हम ब्लाइंड कार्बन कॉपी के थ्रू आप किसी को वो कॉडिफाई में आप उसको यहाँ पे मैसेज सेंड कर सकते हो। उसके बाद जैसे आप सिग्नेचर यहाँ पे बनाने की कोशिश करते हो, तो सिग्नेचर चूंकि एक ऐसी चीज़ होती है कि पर्सनल आइडेंटिफाई करती है किसी ह्यूमन बींग्स को या किसी व्यक्ति को, तो उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो ईमेल के थ्रू आप सिग्नेचर यहाँ पे भेज सकते हो, और चाहे वो block of text and appended to the end as a email message, यानी आप उस ईमेल मैसेज के द्वारा अपने ओरिजिनल सिग्नल भी, ओरिजिनल सिग्नेचर भी आप यहाँ पे ट्रांसमिट कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो। उसके बाद हम देखते हैं HTML यानी हाइपर टेक्स्ट मेकअप लैंग्वेज। यह एक ऐसी भाषा होती है जो कि अनकोडेबल लैंग्वेज होती है। जैसा कि आप यहाँ पे एक डेवलपर पेज होता है, उसको बाद 1990 एक डेवलपर पेज होता है जो कि 1991 में यहाँ पे वर्नियर ली नाम की एक वैज्ञानिक ने इसको क्रिएट किया और 1995 में इसको फर्स्ट सेंड किया था फॉर द 4.01 वर्जन के थ्रू, और एक वेब पेज पर इसको डिज़ाइन करके उसकी वेबसाइट में इसको क्रिएट किया था HTML यानी hyper text markup language. Next कुछ हम आपके सामने एक इंडिकेटर लाए हैं जो कि जिसके शॉर्ट फॉर्म इंटरनेट में काफ़ी यहाँ पे यूज़ होते हैं और नज़र भी आते हैं, लेकिन हम उन्हें समझ नहीं पाते हैं। जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे ही आप स्टार्ट करोगे अपना लैपटॉप या डेस्कटॉप तो ऑल प्रोग्राम, ऑल प्रोग्राम के बाद आपका एसो सीरीज़, उसके बाद नोटपैड आएगा यानी नोटपैड आएगा, और उसके बाद नोटपैड में आप जैसे ही वहाँ पे क्लिक करोगे या टाइप करोगे तो आपको deck type for HTML वहाँ पे लिखा हुआ आएगा HTML। उसके बाद आपको हेड में ऐसा कुछ अगर एरो बन के आता है, उसके बाद आप उस पर हेड पहुँच जाओगे। फिर हेड के बाद उसमें टाइटल क्रिएट करोगे, टाइटल में आप उसका टेक्स्ट टाइटल डालोगे, फिर सब टाइटल डालोगे, इस तरीके से आप वहाँ पे आगे बढ़ते जाओगे। फिर एच, एच वन का अर्थ होता है heading for H two and P का यहाँ पे अर्थ होता है Paragraph and body for HTML. इस तरीके के सभी जो हिडन वर्ड हैं या शॉर्ट फॉर्म हैं उनका हम यूज़ करते हैं all the tag and desktop. कुछ टैग का भी यहाँ पे यूज़ करते हैं। टैग का अर्थ होता है कि आप उस पर किसी को टैग कर रहे हैं, किसी व्यक्ति, पर्सन या कोई ईमेल आईडी या किसी के पर्सनल मेल पर, तो आप उसको यहाँ पे टैग कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी आप उसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे सकते हो। टैग के लिए आप कुछ ऐसा अगर बी शब्द मिले तो उसको कहते हैं हम डेफिनेट बोल्ड टेक्स्ट, या फिर कोई आपका आई शब्द मिले definite italic text, U U का अर्थ, यू का जो ऐसा शब्द मिलेगा आपको डेस्कटॉप पर उसको कहते हैं हम डेफिनेट अंडरलाइन, यानी अंडरलाइन रूप से आप उसको टेक्स्ट कर सकते हो। डी एल ए मिला मिलेगा आपको फॉर एवरी जो आपका वो होता है जिसको हम कहते हैं फॉर कीपैड, उसमें आपको डिलीट का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको डी एल लिखा होगा। उसके बाद सब एस यू बी यानी सब्जेक्ट फॉर सब्जेक्ट यहाँ पे कुछ होगा, उसको define define for subscript subscript, उसके बाद आपका एस सप्लाई होगा फॉर, उसको हम कहते हैं सुपर स्क्रिप्टेड यानी डिफाइन सब स्क्रिप्टेड, और उसके बाद आपका सुपर डिफाइन स्क्रिप्टेड या सब स्क्रिप्टेड। तो इस तरीके से उस पर आप वहाँ पे वर्क कर सकते हो, आप वहाँ पे काम कर सकते हो। ऑल डाटा विंडो प्लेटफॉर्म जो कि आपको शॉर्ट फॉर्म, चाहे वो टैग हो, डिस्क्रिप्शन हो, वो वहाँ पे वहाँ पे आपको वर्क करने के लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर सिद्ध होंगे, काफ़ी ज़्यादा आपको वहाँ पे हेल्पफुल महसूस होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you for watching. और अगर आप इस वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड फ्रेंडों के साथ भी आप शेयर कर सकते हो। Thank you.